इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. अल्टोकलेव ड्राइ सिर्प एक पैनिसिलिन प्रकार की एंटी बाउटिक है जो आपके शरीर को बैक्टीरिया के कारण होने वाले संक्रमनों से लड़ने में मदद करती है. इसका इस्तेमाल फेफ़डों यानि की जैसे नियूमोनिया, कान, नेजल साइनस, मूत्र मार्ग, त्वचा और मुलाया मूतक के इंफेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है. यह दवा सर्थी जुकॉम जैसे वाइरल इंफेक्शन के लिए काम नहीं करेगी. अल्टोकलिव ड्राय सिर्प को पेट खराब होने की संभावना को कम करने के लिए भुजन के साथ लेना सबसे अच्छा है. डॉक्टर द्वारा निर्धारिट शेडियूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए. इसे रोज एक ही समय प बन न करें. भले ही आपको बहतर महसूस होने लगा हो. अगर आप इसे समय से पहले लेना बन करते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और इंफेक्शन वापस आ सकता है या बिगड़ सकता है. इस दवा के सबसे आम साइड एफेक्ट में उल्टी, मिचली आना और डायरिया यानी की दस्ट शामिल हैं. ये आम तोर पर हलका होते हैं लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या होती है या नहीं जाएंगे तो अपने डॉक्टर को बताएं. यदि आपको किसी एंटी बाउटिक से अलजी है या किड्नी या लिवर की कोई समस्या है तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को इस बारे में बताएं. आपको अपनी हेल्थकेर टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्यूंकि क्यूंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को कर सकती हैं. डॉक्टर की सलाहनुसार आम तोर पर इस दवा का इस्तेमाल गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान करना सुरक्षित माना जाता है. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें औ और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद।